नेक्स्ट सीन में ये मिस्टर फू को आकर बताती है कि मम्मा से मिलना है और हम लोग कल उनसे मिलने के लिए चलेंगे। ये पूछती है कि मैं ग्रैंडफादर को भी बताना चाहती हूँ, लेकिन मिस्टर फू कहते हैं कि उनको हार्ट प्रॉब्लम है तो हम अभी उन्हें नहीं बता सकते हैं, हमें थोड़ा वेट करना होगा, सही टाइम आने दो, हम उन्हें बता देंगे। लेकिन तभी वो आंटी चाल चलती है, जिसकी वजह से ग्रैंडफादर को पता चल जाता है कि जियांग रिच फैमिली से नहीं है, बल्कि वो सु फैमिली से है ही नहीं। और फिर उसके बाद जियांग को भी सारी सच्चाई बतानी पड़ती है और वो कहती है कि ये सब मैंने पैसों के लिए किया। यहाँ पर वो मिस्टर फू नहीं फंसाती है। ग्रैंडफादर कहते हैं कि इतना सब कुछ तुम अकेले तो नहीं कर सकती, बताओ तुम्हें ये सब करने में किसने हेल्प करा। तो फिर ये कहती है कि सब मैंने अपनी मर्जी से करा है पैसों के लिए। लेकिन तभी सही टाइम पर मिस्टर फू आ जाते हैं और मिस्टर फू यहाँ पर कहने लगते हैं कि ये सब मैंने इसे करने के लिए कहा था। और जियांग कहती है कि नहीं नहीं, ये सब तो मैंने अपनी मर्जी से करा है। ये सब सुनकर फादर की तबीयत खराब हो जाती है, जिस पर वो कहते हैं कि दोबारा मुड़कर इधर कभी मत आना। और फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जियांग फाइनली डिसाइड करती है ब्रेकअप करना ही सही रहेगा, उसकी वजह से इतने लोग हर्ट हो रहे हैं। ये फाइनली ब्रेकअप कर लेती है, इस वजह से मिस्टर फू काफी ज्यादा सैड हो जाते हैं और काफी परेशान हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में इसकी मम्मा से कहती है कि आज तो मिस्टर फू से मिलने आने वाले थे। ये कहते हैं कि हम दोनों एक नहीं हो सकते, हम दोनों एक अलग दुनिया से हैं, तो मम्मा आप सारी बात भूल जाइए। तो फिर ये बताती है कि बेटा तुम गलत सोचती हो, तुमने वो ड्रामा नहीं देखा है my girlfriend is from alien, और पता नहीं कितने ऐसे ड्रामे जिसमें हम देखते हैं कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दोनों एकदम अलग दुनिया से होते हैं, वो दोनों इतना प्यार करते हैं कि उन्हें एक होने से कोई नहीं रोक पाता। में हम देखते हैं कि मिस्टर फू ग्रैंडफादर से कहते हैं कि मैं जियांग के बगैर नहीं रह सकता। तो ग्रैंडफादर कहते हैं कि तुम्हें बिजनेस और जियांग में से किसी एक को चुनना होगा, और वो जियांग को चुन लेता है। और फिर उसके बाद जियांग के पास आता है, उसे कहता है कि मुझे तुम्हारे सहारे की जरूरत है, और फिर ये इसके सामने खड़ा हो जाता है। यह ऐसा देख कर हैरान हो जाती है। अब ये इसे सारी बात बताता है कि आंटी ने सात साल पहले मेरा एक्सीडेंट कराया था ताकि मैं ये बिजनेस वगैरह से दूर रहूं और वह इन सब का फायदा उठा सके, लेकिन मैं नाटक करता रहा कि मेरा पेट टूट गया है, नहीं तो वो मुझे फिर से मारने की कोशिश करती। इनमें ट्रीटमेंट कराता रहा और मैं बिल्कुल ठीक हो गया। मेरे पास कोई सबूत नहीं था उनके खिलाफ जिसमें मैं ये साबित कर सकूं कि उन्होंने ये क्राइम कराया है। ये साबित करने के लिए मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए होगी। तो फिर ये उसे हग कर ली है और कहती है कि मैं तुम्हें हमेशा हेल्प करूंगी और हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी। इसके बाद ये दोनों किस करते हैं, मिस्टर फू से बेड पे गिरा देते हैं एंड then करने लगते हैं। लेकिन, लेकिन ये इसकर पूछने लगते हैं पहले बत ग्रैंडपा की बर्थडे वाले दिन मुझे ऊपर उठा कर लेकर गए, तुमने मेरे कपड़े भी चेंज करे थे ना। और फिर वो उसका हाथ पकड़ कर कहता है हाँ ये सब मैंने करा था, ये जो भी देखना चाहिए था मैं वो सब पहले ही देख चुका हूँ। सीन में हम देखते हैं कि ये आंटी के पास आती है और कहती है कि तुम्हें क्या लगता है कि सीईओ बनना इतना आसान है। अब ये इसे ब्लैकमेल करती है कि एक्सीडेंट के टाइम पर जो भी कुछ हुआ था वो सब इस पेन ड्राइव में रिकॉर्ड है। आंटी बौखला जाती है और कहती है तुम्हें ये सब कैसे मालूम? तो ये कहती है इतनी लंबी कहानी बताने का टाइम नहीं है, लेकिन तुम ये बोलो कि तुम क्या करोगी। आंटी कहती है बताओ तुम्हें इतने पैसे चाहिए। जियांग कहती है मुझे पैसे नहीं बल्कि कंपनी चाहिए, इसमें हम दोनों का फायदा होगा। आंटी क्लोज होकर पेन ड्राइव छीन कर डिस्ट्रॉय कर देती है और फिर कहती है तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे इसे धमकाओ? वो कहती है कुछ तो शर्म करो, मिस्टर फू के डैड हमारे भाई थे, उनकी जान ले ली। आंटी कहती है वो मेरा सगा भाई थोड़ी ना था, उसके होते हुए ग्रैंडपा कभी मुझे कंपनी नहीं देते, तो अब तो तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है और अब तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। और तभी ग्रैंडपा और मिस्टर वहाँ पर आ जाते हैं। आंटी का तो पोपट हो जाता है और सभी को इनकी सच्चाई का पता चल जाता है और अभी ये इन्हें हमेशा हमेशा के लिए घर से बाहर निकाल देते हैं। कहते हैं कि वो तुम्हारा अपना भाई था, तुमने अपने भाई के साथ ऐसा करा, तुम इस घर में एक पल भी नहीं रुक सकती। और ग्रैंडफादर से अपनी प्रॉपर्टी और हर चीज बेदखल कर देते हैं। एक तरफ हम जियांग को देखते हैं क्योंकि मिस्टर फू से कहती है कि वो पेन ड्राइव खाली था, हमने तो आंटी को उल्लू बना का पोपट कर दिया। मिस्टर फू कहता है कि पुलिस आंटी को करके ले गई है, लेकिन ग्रैंडफा ही सैड है, उन्हें खुश करना होगा एंड ये इससे शादी कर लेता है। एक तरफ बहुत ही खुश होकर इसे तैयार कर रही होती है। ये कहती है कि सबकी माँ अपनी बेटी की शादी में होती है और आप दूसरे ये कहती है अगर मिस्टर फू ने शादी के मुझे परेशान करा तो क्या करूँ। मॉम कहती है कि तुम्हें परेशान नहीं करेगा लेकिन तुम जरूर परेशान करोगी कि तुम बहुत ही चतुर लड़की हो। एक तरफ ग्रैंडफा मिस्टर फू से कह रहे होते हैं कि समर आने से पहले मुझे बेबी दे दो, इसके बाद मेरी सारी नाराजगी खत्म हो जाएगी। और ये कहता है कि ये तो बहुत ही कम टाइम है, ग्रैंडपा को कोई मतलब नहीं होता। ये कहते हैं मैं नहीं जानता तो मुझे बच्चा चाहिए। सब होने के बाद को हम देखते हैं कि कहता है कि बस इसी पल का इंतजार था मुझे कि finally mister Fu settle down हो जाए। और इसी के साथ इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होती है। तो मिलते हैं वीडियो में। Thanks for watching.